Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम 1 से 31 अगस्त 2021 के बीच में बनने वाले Haryana Current Affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके आने वाली हरियाणा की सभी परीक्षा में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय टीम को कई अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी देने वाले किस जिले के गांव हाबड़ी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हॉकी स्टेडियम बनकर तैयार हो गया है? तो ये हॉकी स्टेडियम बनाया गया है हाबड़ी गांव में। और हाबड़ी गांव किस जिले में आता है? ये आता है कैथल जिले में, कैथल जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 900 एकड़ में मारुति सुजुकी के प्लांट को किस जगह पर स्थापित किया जाना है? तो मारुति सुजुकी का प्लांट कहां पर है प्रेजेंट टाइम में? ये आपका एक है गुरुग्राम में, और अब ये स्थापित किया जाना है आईएमटी खरखोदा में। खरखोदा किस जिले में आता है? ये आता है सोनीपत जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन हाईवे, जो इलेक्ट्रिक वाहन है उनका हाईवे कौन सा बना है? तो ये बना है चंडीगढ़ से दिल्ली रोड, चंडीगढ़ से दिल्ली रोड। और वहीं इसी हाईवे पर करनाल लेक रिसोर्ट में देश का पहला सौर ऊर्जा यानी सोलर सिस्टम से चालित चार्जिंग स्टेशन भी शुरू किया गया है। कहां पर किया गया है? करनाल में। तो ये आप करनाल भी याद रखें, ये भी क्वेश्चन आपका बनता है कि सौर ऊर्जा से चालित चार्जिंग स्टेशन कहां पर बनाया गया है? दिल्ली चंडीगढ़ रोड पर यह बनाया गया है करनाल में। और इस हाईवे पर 25 किलोमीटर पर चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के किस भाषा के सर्टिफिकेट एंड डिप्लोमा कोर्स के प्रथम छात्र बन गए हैं? तो सबसे पहले तो आपको यूनिवर्सिटी याद रखनी है, किस यूनिवर्सिटी में इन्होंने दाखिला लिया है? कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में। और इन्होंने जो है किस भाषा में? जापानी भाषा में ये डिप्लोमा कोर्स में दाखिला लिया है। और इससे पहले इन्होंने कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में सर्टिफिकेट कोर्स का शुभारंभ भी किया, यानी इसका शुभारंभ भी किसके द्वारा किया गया? हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा। कौन सी भाषा? जापानी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश के 32वें पुलिस महानिदेशक या 32वें डीजीपी कौन बने हैं? तो ये बने हैं प्रशांत कुमार अग्रवाल। ये आपका जो है पी के अग्रवाल। तो शॉर्ट फॉर्म में भी एग्जाम में लिखा सकता है। कौन से नंबर के बने हैं? नंबर आपको याद रखना है, 32वें नंबर के ये बने हैं।
स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रदेश की पहली प्रदूषण मुक्त बस का शुभारंभ किया गया। यह बस किन शहरों के बीच में चलाई जाएगी? तो इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा के द्वारा। हरियाणा के परिवहन मंत्री कौन है? मूलचंद शर्मा। और किन शहरों के बीच में चलाई जाएगी? फरीदाबाद और गुरुग्राम शहरों के बीच में। तो आप याद रखने के लिए कर सकते हैं कि जैसे प्रदूषण सबसे ज्यादा कहां पर होता है? दिल्ली में होता है, और ये दोनों शहर दिल्ली से सटे हैं, फरीदाबाद और गुरुग्राम दिल्ली के साउथ में है ये दोनों। तो फरीदाबाद और गुरुग्राम शहरों में इस बस का शुभारंभ किया गया है। परिवहन मंत्री कौन है? मूलचंद शर्मा। हरियाणा में अब किन देशों की तर्ज पर रेवेन्यू एस्टेट या कृषि भूमि की मैपिंग का कार्य सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा किया जाएगा? तो किन देशों की तर्ज पर, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। जब भी जो है दूसरे देशों की तर्ज पर कोई भी कार्य किया जाता है तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कृषि भूमि की मैपिंग का कार्य किया जाएगा कनाडा और यूएसए की तर्ज पर, कनाडा और यूएसए की तर्ज पर, जो कि नॉर्थ अमेरिका के देश हैं। हरियाणा में अब नकल कराने और पेपर लीक कराने पर पकड़े जाने पर अभ्यर्थी कितने वर्ष तक कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा नहीं दे सकेंगे? तो कितने वर्ष तक? दो वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरालंपिक में विश्व रिकॉर्ड के साथ भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले सुमित अंतिल सोनीपत के किस गांव से हैं? तो आपको जिला भी याद रखना है, सोनीपत जिला किस गांव से है, गांव भी याद रखना है। तो इनका गांव है खेवड़ा गांव। तो इन्होंने जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, तो ये आप देख सकते हैं, ये आपका जो है world record, new world record बना है। तो ये कितना बना है? 68.55, 68.55 मीटर का जो है ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है। तो ये भी आपको याद रखना है कितनी दूर भाला फेंका था पैरालंपिक खेलों में और किसने फेंका है? सुमित अंतिल ने, हरियाणा से है, हरियाणा के सोनीपत जिले के गांव खेवड़ा। और इनका जन्म 7 जून 1998 को हुआ था। टोक्यो पैरालंपिक में योगेश कथुनिया ने किस खेल में सिल्वर मेडल यानी रजत पदक जीता है? तो किसने जीता है? योगेश कथुनिया ने। इन्होंने जीता है डिस्कस थ्रो में, या ये जो है चक्का फेंक है, इस गेम में जो है इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। टोक्यो पैरालंपिक में सिल्वर मेडल जीतने वाले योगेश कथुनिया किस खेल में चक्का फेंक में डिस्कस थ्रो में फेंका है, जीता है? हरियाणा के किस शहर के रहने वाले हैं? ये हरियाणा के बहादुर बहादुरगढ़ के रहने वाले हैं। बहादुरगढ़ हरियाणा के झज्जर जिले में आता है, तो जिला भी आप याद रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेस वॉकर अमित खत्री। एक तो आपको याद रखना है अमित खत्री किस खेल से संबंधित है, तो ये रेस वॉकर है। ने विश्व एथलेटिक्स अंडर 20 चैंपियनशिप में पुरुषों की कितने मीटर रेस वॉक स्पर्धा में रजत पदक सिल्वर मेडल जीता है? तो कितने मीटर की रेस स्पर्धा थी? तो ये थी दस हजार मीटर की, दस हजार मीटर की ये रेस स्पर्धा थी। और वही बात करें इसमें जो है अंडर ट्वेंटी, अंडर ट्वेंटी विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप के इतिहास में भारत ने पहली बार इस इवेंट में, जिसकी बात हो रही है ये आपकी रेस वॉक स्पर्धा में पहली बार जो है कोई पदक जीता है। तो ये भी आप याद रखें, पहली बार पदक जीता है। और किसने जीता है? अमित खत्री ने। अमित खत्री जो है हरियाणा के रहने वाले हैं। ये हरियाणा के किस जिले के रहने वाले हैं? ये रहने वाले हैं रोहतक जिले के। कहाँ के आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के परिसर में एक स्टेडियम का नाम टोक्यो ओलंपिक के स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है पुणे के। और पुणे कैंट में स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? Neeraj Chopra army sports stadium. Neeraj Chopra army sports stadium कहाँ? पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसाद योजना में हरियाणा के कौन से तीर्थ स्थल शामिल है? तो प्रसाद योजना में हरियाणा के दो तीर्थ स्थल शामिल है। कौन से है? नाडा साहिब गुरुद्वारा और मनसा देवी मंदिर। नाडा साहिब गुरुद्वारा और मनसा देवी मंदिर। वहीं मनसा देवी मंदिर ये हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थित है और नाडा साहिब गुरुद्वारा भी हरियाणा के पंचकुला जिले में स्थित है। और ये जो है किस नदी के तट पर है? ये घग्गर नदी के तट पर स्थित है। पैरालंपिक खेलों में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये है गोल्ड जीतने वाली, यानी गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पैरालंपिक खेलों में, तो ये बनी है अवनी लेखरा। अवनी लेखरा, अवनी लेखरा किस राज्य से बिलोंग करती है? राजस्थान राज्य से ये बिलोंग करती है। वहीं पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? दीपा मलिक। दीपा मलिक हरियाणा से बिलोंग करती है। और ये किस खेल से संबंधित है? तो ये है शूटिंग से। पैरालंपिक खेलों में भारत की तरफ से पहला मेडल किस महिला ने जीता था? तो पिछले क्वेश्चन में बात की गई थी कि गोल्ड जीतने वाली पहली महिला। अब बात हो रही है भारत की तरफ से पहला मेडल किस महिला ने जीता था, तो ये जीता था दीपा मलिक ने। दीपा मलिक ने, दीपा मलिक ने ये हरियाणा से बिलोंग करती है। इन्होंने जो है रियो ओलंपिक यानी 2016 में जो ओलंपिक हुए थे, रियो ओलंपिक में रजत पदक, रजत पदक सिल्वर मेडल जीता था। कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड विश्व प्रसिद्ध गीता उपदेश स्थली ज्योतिसर तीर्थ पर स्थित प्राचीन और गीता के साक्षी माने जाने वाले किस वृक्ष के पौधे को देश विदेश में भेजेगी? तो ये भेजेगी वट वृक्ष के। तो ये आप देख रहे हैं ये वट का वृक्ष है, तो इससे जो है बीज तैयार किए जाएंगे और देश विदेशों में भेजे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश में आधुनिक सुविधाओं से युक्त इंटरनेशनल मसाला मंडी मार्केट सोनीपत के किस गांव में विकसित की जाएगी? तो सोनीपत में विकसित की जाएगी। गांव का नाम भी याद रखना है, गांव का नाम है सेरसा गांव। और सोनीपत जिले के सेरसा गांव में ये ड्राई फ्रूट्स, दाल, मसाला मार्केट जो है ये विकसित की जाएगी। वहीं हरियाणा के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है? JP Dalal, JP Dalal. Next question है, देश भर के एक सौ बावन पुलिस कर्मियों में हरियाणा पुलिस के कितने पुलिस अधिकारियों को वर्ष 2021 के लिए जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री पदक के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है चार पुलिस अधिकारियों को। कौन है ये? Shri Amit Dahiya DSP, Shri Aman Kumar inspector, Shrimati Poonam Kumari lady inspector, Shrimati Kamlesh lady sub inspector. Haryana free tablet योजना 2021 के तहत सरकारी स्कूल में किस कक्षा के बच्चों के लिए एंड्रॉयड टैबलेट्स प्रदान किए जाएंगे? तो ये किए जाएंगे आठवीं से बारहवीं कक्षा तक के बच्चों के लिए। और इसके लिए जो पात्रता है वो क्या होनी चाहिए? ये राज्य के स्थायी निवासी होने चाहिए और केवल हरियाणा राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ रहे आठवीं से बारहवीं कक्षा तक के बच्चों को ही इसमें पात्र माना जाएगा और केवल सरकारी स्कूल के बच्चों को। और बारहवीं पास होने के बाद जो है इनको ये टैबलेट्स वापस जमा कराने पड़ेंगे। जैसे लाइब्रेरी से बुक लेते हैं और क्लास खत्म हो जाती है तो लाइब्रेरी में बुक वापस जमा कराते हैं, इसी प्रकार से ये आठवीं क्लास में टैबलेट मिलेंगे और बारहवीं तक इनको जो है फ्री में यूज किया जा सकता है और बारहवीं के बाद जो है वापस जमा कराने होंगे। और हरियाणा के वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है ये भी आपको याद रखना है, कंवरपाल गुज्जर, कंवरपाल गुज्जर।
सरकार की किस योजना के तहत लगभग तीन सालों में पिचहत्तर लाख मिट्टी के नमूने की जांच कर किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड, जांच कार्ड वितरित किए जाने का लक्ष्य रखा है? तो ये है हर खेत स्वस्थ खेत योजना, हर खेत स्वस्थ खेत योजना। हरियाणा में खंड स्तर पर स्थापित मिट्टी जांच की 40 नई लैब का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। टोक्यो पैरालंपिक, टोक्यो ओलंपिक 2020 में देश का नाम रोशन करने वाले हरियाणा के खिलाड़ियों के लिए राज्य स्तरीय सम्मान समारोह कहाँ के इंद्रधनुष ऑडिटोरियम में आयोजित हुआ? तो ये हुआ पंचकुला के। टोक्यो ओलंपिक 2020 में स्वर्ण पदक, रजत और कांस्य पदक विजेता को कितनी सम्मान राशि दी गई? तो स्वर्ण पदक विजेता को कितनी दी गई? ये दी गई छह करोड़ रुपए। रजत पदक सिल्वर मेडल जीतने वाले को चार करोड़ और कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले को ढाई करोड़ रुपए की राशि दी गई। और व्यक्तिगत स्पर्धा में जो नीरज चोपड़ा ने क्या जीता था? गोल्ड मेडल, रवि दहिया ने रजत पदक और बजरंग पुनिया ने कांस्य पदक जीता था। तो नीरज चोपड़ा को छह करोड़, रवि दहिया को चार करोड़, बजरंग पुनिया को ढाई करोड़ रुपए दिए गए। और पुरुष हॉकी टीम के दो खिलाड़ी सुमित कुमार और सुरेंद्र कुमार, दोनों एस एस से शुरू हो रही है। सुमित कुमार, सुरेंद्र कुमार को भी ढाई करोड़ रुपए के चेक दिए गए। टोक्यो ओलंपिक 2020 में चौथा स्थान, यानी जो चौथे स्थान पर रहे हासिल करने वाले खिलाड़ियों को कितनी सम्मान राशि दी गई? तो इनको दी गई पिचहत्तर पिचहत्तर लाख रुपए। तो चौथे स्थान पर कौन भारतीय हॉकी टीम रही थी? भारतीय हॉकी महिला टीम। तो भारतीय हॉकी महिला टीम में जो है हरियाणा की कितनी थी? नौ खिलाड़ी थी। तो इन सभी को जो है पचास पचास लाख रुपए दिए गए। साथ ही दीपक पुनिया, इसको भी जो है पचास लाख रुपए दिए गए। टोक्यो ओलंपिक 2020 में सहभागिता करने वाले खिलाड़ियों को कितनी सम्मान राशि दी गई? तो इनको दी गई पंद्रह पंद्रह लाख रुपए और इनके नाम आप देख सकते हैं। टोक्यो ओलंपिक में इतिहास रचने वाले javelin thrower Neeraj Chopra world athletics ranking में किस स्थान पर पहुंच गए हैं? तो ये पहुंच गए हैं दूसरे स्थान पर। पहले स्थान पर कौन है? जर्मनी के जोहानसन वेटर, जर्मनी के जोहानसन वेटर। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कितने मीटर थ्रो करके स्वर्ण पदक अपने नाम किया? तो ये आपको जरूर याद रखना है, 87.58 मीटर, 87.58 मीटर। बाहर की परीक्षा में ना भी पूछा जाए लेकिन हरियाणा की परीक्षा में ये रिकॉर्ड जरूर पूछा जाएगा। और ये भारत के लिए एथलेटिक्स में पहला ओलंपिक पदक है।
और नीरज चोपड़ा ओलंपिक में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक हासिल करने वाले दूसरे भारतीय हैं। इससे पहले किन्होंने स्वर्ण पदक जीता था? ये जीता था अभिनव बिंद्रा ने। अभिनव बिंद्रा ने किस खेल में? शूटिंग में, निशानेबाजी में। ये बात हो रही है व्यक्तिगत स्पर्धा की, क्योंकि जो है टीम इवेंट में तो भारत जो है हॉकी में कई गोल्ड मेडल जीत चुका है। ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट कौन है? तो ये है अभिनव बिंद्रा। अभिनव बिंद्रा ने जो है वर्ष 2008 में बीजिंग ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था। किसमें जीता था? 10 मीटर एयर राइफल में। राज्य स्तरीय हरियाली तीज उत्सव हरियाणा राजभवन में मनाया गया। किसने दीप प्रज्वलित करके सांस्कृतिक कार्यक्रमों का शुभारंभ किया? तो ये क्या है? हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ये नए राज्यपाल बने हैं। कौन से नंबर के बने हैं? अठारहवें नंबर के राज्यपाल बने हैं। टोक्यो ओलंपिक से लौटे खिलाड़ियों को सम्मानित करते हुए हरियाणा सरकार ने कितने रिहैब सेंटर और कितने सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाने की घोषणा की है? तो ये की है चार रिहैब सेंटर और पांच सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, और इनमें पहला सेंटर बनेगा पंचकुला में। टोक्यो ओलंपिक 2020 में देश का इकलौता गोल्ड मेडल जीतने वाले नीरज चोपड़ा की मांग पर एथलेटिक्स स्टेडियम कहाँ बनाया जाएगा? तो जिन्होंने भी मेडल जीता है उनकी मांग पर जो है एक स्टेडियम बनाया जाएगा। तो नीरज चोपड़ा की मांग पर पंचकुला में स्टेडियम बनाया जाएगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 में पहलवानी में देश का इकलौता सिल्वर मेडल जीतने वाले रवि दहिया की मांग पर हरियाणा सरकार कहाँ इंडोर रेसलिंग स्टेडियम बनवाएगी? तो ये बनवाएगी रवि दहिया के गांव में। रवि दहिया का गांव कौन सा है? गांव नारी है, जो कि सोनीपत जिले में आता है। इससे आप जो है दोनों ये चीजें याद रख सकते हैं, इनका गांव भी और इन्हीं के गांव में ये स्टेडियम की मांग इन्होंने की है, गांव नारी सोनीपत। और वहीं बजरंग पुनिया की मांग पर कहाँ इंडोर रेसलिंग स्टेडियम बनेगा? ये इनके पैतृक गांव, गांव खुड्डन, जो कि झज्जर जिले में आते हैं, सोनीपत। बजरंग पुनिया जो है झज्जर जिले से बिलोंग करते हैं, गांव खुड्डन से। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने किस दिन ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के सम्मान में हर साल भाला फेंक दिवस, भाला फेंक दिवस या जेवलिन थ्रो डे, इंग्लिश में भी लिखा हो, ये भी आपको याद रखना है, मनाने का निर्णय लिया है? तो जेवलिन थ्रो डे भाला फेंक दिवस मनाया जाएगा 7 अगस्त को। 7 अगस्त को जो है, 7 अगस्त 2021 को नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था भाला फेंक में। और वहीं बात करें एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की, इसके अध्यक्ष कौन है? आदिले जे सुमरीवाला। इसकी स्थापना 1946 में की गई थी और मुख्यालय है नई दिल्ली में।
किसने हरियाली तीज के मौके पर झज्जर जिले के खानपुर खुर्द गांव में पांच एकड़ में फैले लाडो की बगिया ऑक्सीवन का उद्घाटन किया? तो ये किया हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने। और वहीं एक ऐप बनाई गई है जिस पर पौधों की उपलब्धता संबंधी जानकारी मिलेगी। कौन सी ऐप है? हरियाणा वन प्रबंधन सूचना प्रणाली ऐप। भारतीय पहलवान रवि कुमार दहिया ने टोक्यो ओलंपिक की कुश्ती प्रतियोगिता में कितने किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है? तो कितने किलोग्राम में जीता है? सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में। गांव कौन सा इनका? नारी गांव, सोनीपत, सोनीपत जिला। रवि दहिया कुश्ती में ओलंपिक रजत पदक जीतने वाले कौन से भारतीय पहलवान बन गए? तो ये बने दूसरे पहलवान। इससे पहले सुशील कुमार ने लंदन ओलंपिक 2012 में यह उपलब्धि हासिल की थी। सुशील कुमार ने लंदन ओलंपिक 2012 में रजत पदक जीता था। महिला वेटलिफ्टर मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता? तो मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता। और ये कहाँ की रहने वाली है? मणिपुर की। ये मणिपुर की रहने वाली है। भारत के दिग्गज बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीता ब्रॉन्ज मेडल। और पीवी सिंधु ने जो है रियो ओलंपिक रियो ओलंपिक 2016 में सिल्वर मेडल जीता था। तो ये भी आपको याद रखना है। भारत की इकलौती ऐसी महिला खिलाड़ी कौन है जो ओलंपिक में दो व्यक्तिगत मेडल जीतने वाली खिलाड़ी है? तो ये है पीवी सिंधु, डिस्कस कर चुके हैं 2020 में ब्रॉन्ज मेडल और रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल, 2016 के रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल। तो कौन कौन से मेडल जीते हैं? ब्रॉन्ज और सिल्वर। लगातार दो ओलंपिक मुकाबलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बात हो रही थी महिला खिलाड़ी की, तो महिला खिलाड़ी बनी है पीवी सिंधु। और ओवरऑल बात की जाए तो पहले खिलाड़ी कौन है? तो ये सुशील कुमार। सुशील कुमार ने जो है 2008 के बीजिंग ओलंपिक में कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल जीता था। वही 2012 के लंदन ओलंपिक में जो है सिल्वर मेडल जीता था। भारत की लवलीना बोरगोहेन ने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता। लवलीना बोरगोहेन किस खेल से संबंधित है? तो ये मुक्केबाजी से संबंधित है। और कहाँ की रहने वाली है? असम की रहने वाली है। टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली बॉक्सर लवलीना बोरगोहेन किस राज्य से है? तो ये असम राज्य से है।
और बॉक्सर विजेंद्र कुमार और एमसी मैरी कॉम के बाद बॉक्सिंग में भारत के लिए ओलंपिक पदक जीतने वाली वह तीसरी भारतीय है, वह दूसरी भारतीय महिला खिलाड़ी हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 में पहले स्थान पर कौन सा देश रहा? तो पहले स्थान पर रहा United States of America, USA. और वहीं दूसरे स्थान पर कौन सा देश रहा? China, People Republic of China. और वहीं मेजबान कंट्री जापान, जापान किस स्थान पर रहा? तो जापान रहा तीसरे स्थान पर। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत रहा 48वें स्थान पर, 48 प्लेस पर। टोक्यो ओलंपिक 2020 में अमेरिका मेडल टैली में पहले नंबर पर रहा। अमेरिका ने कितने गोल्ड मेडल जीते? तो अमेरिका ने टोटल जो है 39 गोल्ड मेडल जीते। ये आप देख सकते हैं, पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे स्थान पर चीन। और मेजबान देश बहुत बार पूछा जाता है, मेजबान देश था जापान। जापान के टोक्यो शहर में ये ओलंपिक आयोजित किए गए और जापान रहा तीसरे स्थान पर। जापान ने कितने गोल्ड मेडल जीते? 27 गोल्ड मेडल। अमेरिका ने 39 और चीन ने 38, एक गोल्ड मेडल कम। और जो रैंकिंग तय होती है गोल्ड मेडल के हिसाब से। और ओवरऑल मेडल भी आप याद रखें, मेजबान देश ने 58, चीन ने 88 और अमेरिका ने 113। और वहीं भारत की बात करें तो भारत ने एक गोल्ड मेडल किसने जीता? नीरज चोपड़ा ने, और टोटल जीते 7 मेडल। आप एक रेशो दो रेशो चार ये याद रखें, एक गुना दो दो, दो दूनी चार, तो टोटल मेडल हो गए एक चार जमा दो छह और एक सात, तो इस प्रकार से एक दो चार, तो ये आप याद रखें, ये आपका गोल्ड, ये सिल्वर, ये ब्रॉन्ज। टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? तो भारत ने जीते सात मेडल, सात मेडल, एक दो चार, एक गोल्ड, दो सिल्वर, चार ब्रॉन्ज। गोल्ड मेडल जीता नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में, सिल्वर मेडल मीराबाई चानू और रवि कुमार दहिया ने। रवि कुमार दहिया ने कुश्ती में, रेसलिंग में, मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में। वहीं चार ब्रॉन्ज मेडल पीवी सिंधु ने, बजरंग पुनिया ने, लवलीना बोरगोहेन ने और पुरुष हॉकी टीम ने। ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले नीरज चोपड़ा हरियाणा के कौन से खिलाड़ी है? तो ये हरियाणा के ऐसे पहले खिलाड़ी हैं। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने किसको हराकर कांस्य पदक जीता? तो इन्होंने जर्मनी को हराकर कांस्य पदक जीता। वहीं भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है? मनप्रीत सिंह। चीफ कोच कौन है? ग्राम रीड। और असिस्टेंट कोच कौन है? पीयूष दुबे। तो आप ग्राम रीड याद रखें, मेन कोच कौन है?
ग्राम रीड। और वहीं इसमें स्वर्ण पदक किसने जीता था हॉकी में? बेल्जियम ने, बेल्जियम ने। और ब्रॉन्ज किसने जीता था? सिल्वर मेडल ये जीता ऑस्ट्रेलिया ने। और ब्रॉन्ज मेडल कांस्य पदक जो है भारत ने जीता। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय पुरुष हॉकी टीम में कितने खिलाड़ी हरियाणा से थे? तो कितने थे? दो खिलाड़ी। भारत में हाइड्रोजन पर आधारित तकनीक से चलने वाली ट्रेन की शुरुआत कहां से की जाएगी? ये की जाएगी जींद और सोनीपत के बीच, जींद और सोनीपत के बीच। और वहीं अगर ये तकनीक भारत में सफल होती है तो भारत दुनिया का तीसरा ऐसा देश बन जाएगा जहां ग्रीन एनर्जी का उपयोग किया जाएगा। हर हित स्टोर योजना के तहत स्टोर खोलने वाले गरीब युवाओं को प्रदेश सरकार हर महीने कितने हजार रुपए की कमाई की गारंटी देगी? पंद्रह हजार रुपए की। खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाले सर्वोच्च सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो ये किया गया मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। और वहीं राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड के प्रथम विजेता कौन थे? ये थे विश्वनाथ आनंद। किस गेम से थे ये? चेस गेम, शतरंज गेम से ये थे। और वहीं इसकी राशि कितनी है? 25 लाख रुपए। और ये भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने कौन सा, कोई भी पदक नहीं जीता महिला हॉकी टीम ने। ये चौथे स्थान पर महिला हॉकी टीम रही, भारतीय महिला हॉकी टीम। नेक्स्ट बात करते हैं, टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिला हॉकी टीम में 16 में से कितने खिलाड़ी हरियाणा से थे? तो ये थे 9 खिलाड़ी। वहीं गोलकीपर हरियाणा से थी सविता पुनिया और महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन थी? ये थी रानी रामपाल। स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं को रोजगार दिलाने के लिए हरियाणा सरकार हर जिला सचिवालय में कितनी स्वयं सहायता समूह दुकानें खोलेगी? तो ये खोलेगी 2 दुकानें। एक दुकान खाद्य पदार्थों के लिए होगी और दूसरी अन्य उत्पादों के लिए। किस दिन को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के तौर पर मनाने का निर्णय लिया गया है? तो ये लिया गया 14 अगस्त को। और ये क्यों लिया गया है? क्योंकि देश के बंटवारे के समय करीब 90 लाख शरणार्थी पंजाब से पाकिस्तान गए और जो है हजारों भाई बहनों को जो है विस्थापित होना पड़ा और अपनी जान गंवानी पड़ी। और उन लोगों के संघर्ष और बलिदान की याद में 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के तौर पर मनाया जाएगा।
भारत की तरफ से इस बार पैरालंपिक खेलों में चौवन खिलाड़ियों में से कितने खिलाड़ी हरियाणा से हिस्सा लिया? तो ये बात हो रही है पैरालंपिक खिलाड़ियों की। पैरालंपिक खेलों में जो है हरियाणा से कितने खिलाड़ी थे? उन्नीस। और टोक्यो 2020 पैरालंपिक खेलों में के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन है? तो ये है Mariyappan Thangavelu, Mariyappan Thangavelu. Haryana power generation limited ने उत्पादन क्षमता आठ मेगावाट से क्षमता वृद्धि कर कितने मेगावाट किया? तो ये किया पच्चीस सौ बयासी मेगावाट। दिल्ली सरकार द्वारा देश के मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत की गई, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन होंगे? तो एक तो आपको याद रखना है देश के मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत किस सरकार के द्वारा की गई? दिल्ली सरकार के द्वारा। और इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए सोनू सूद। और देश के मेंटर कार्यक्रम ये किस लिए चलाया गया है? ताकि जो है सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को मेंटोर्स द्वारा मार्गदर्शन प्रदान किया जा सके। देश का पहला स्मोक टावर कहाँ बना है? तो ये स्मोक टावर बना है, देश का पहला स्मोक टावर दिल्ली में बना है और वहीं इसका उद्घाटन किया गया दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के द्वारा। और ये एक वर्ग किलोमीटर की हवा को साफ करेगा और हवा को साफ करके 10 मीटर की ऊंचाई पर ये छोड़ेगा। वहीं आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही study zone चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं। Thank you.